इस वीडियो में मैं आपको ssc cgl exam के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा और और हर वो एक चीज़ बताऊंगा जो आपको जानने की ज़रूरत है ssc cgl exam के बारे में। जैसे कि आप इसमें देख सकते हो बहुत सारे पॉइंट्स है इसमें, जैसे कि qualification, age limit, salary, selection process, exam pattern, total subject, C B T one, C B T two, descriptive paper, skill test, ये सारी चीज़ को मैं एक्सप्लेन करूंगा इस वीडियो में। और ये सारी की सारी चीज़ें जो ssc cgl से रिलेटेड है इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो अगर आप ssc cgl exam के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन चाहते हो तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपको ssc cgl exam के बारे में सब कुछ पता चल जाएगा एक ही वीडियो में। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे फर्स्ट में है एलिजिबिलिटी, मतलब क्वालिफिकेशन क्या मांगा जाता है। तो इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगा जाता है वो होता है ग्रेजुएशन की। आपसे बस ये बोला जा रहा है कि आप ग्रेजुएट होने चाहिए। तो ग्रेजुएशन में भी इसमें कोई स्पेशल डिमांड नहीं है कि आपका साइंस होना चाहिए, आर्ट्स होना चाहिए या कॉमर्स होना चाहिए। साइंस से हो, आर्ट्स से हो, कॉमर्स से हो, अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है अपना तो आप इस एग्ज़ाम के लिए अप्लाई कर सकते हो। बस यही इसका एलिजिबिलिटी था, मतलब education qualification में बस केवल ग्रेजुएशन मांगा जाता है। और कुछ पोस्ट हैं जिसके लिए extra qualification मांगा जाता है, एक दो ऐसे पोस्ट हैं जिसमें ग्रेजुएशन के अलावा कुछ और भी मांगा जाता है, तो वो मैं आपको आगे बताऊंगा। बट बेसिक जितने भी मैक्सिमम पोस्ट हैं उसके लिए केवल ग्रेजुएशन, वो भी कोई भी स्ट्रीम के हो तब भी चलेगा, साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स कोई भी हो, सारे के सारे अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए। बहुत सारे लोग के मन में ये क्वेश्चन रहता है कि अपीयरिंग कैंडिडेट्स क्या अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, फाइनल ईयर के कैंडिडेट्स, तो वो अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि नोटिस में ये लिखा हुआ है। मैं आपको दिखाता हूँ कि नोटिस में क्या लिखा हुआ है कि जैसे नोटिस में आप यहाँ देख सकते हैं, ये जो पॉइंट आप यहाँ देख रहे हो ये ऑफिशियल नोटिस है, मैंने यहाँ पर कॉपी पेस्ट किया हुआ है। तो यहाँ पर भी ये इन्होंने साफ-साफ ये लिख दिया है कि the candidates appearing in the final year of their graduation can also apply, but however they must possess essential qualification on और बिफोर वन वन टू थाउजेंड ट्वेंटी वन। तो इस पॉइंट को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और वैसे तो इसमें लिख ही दिया है कि अपीयरिंग कैंडिडेट्स कैन अप्लाई, लेकिन ये क्वालिफिकेशन का जो यहाँ डेट दिया हुआ है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे थोड़ा ध्यान में रखिएगा। अब हम अगला बढ़ते हैं। एलिजिबिलिटी तो आपने इसमें देख लिया कि इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांगता है, केवल ग्रेजुएशन, वो भी कोई भी स्ट्रीम के हो, आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स किसी के भी हो आप भर सकते हो। और कुछ ही पोस्ट है जिसके लिए extra qualification मांगा जाता है, वो मैं आपको बताता हूँ। अब देखिए जो extra qualification मांगा जाता है वो भी अब यहाँ मैं आपको दिखाता हूँ कि दो ही पोस्ट है जिसके लिए extra qualification मांगा गया है। एक तो है असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर या असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर। इसमें क्या है कि आपके पास ग्रेजुएशन डिग्री तो होना ही चाहिए, साथ में ही एक एक्स्ट्रा डिग्री होना चाहिए, वो या तो चार्टेड अकाउंटेंट का या कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंटेंट का या कंपनी सेक्रेटरी का, या यहाँ जितना कुछ भी यहाँ लिखा हुआ है बिजनेस स्टडीज़ और मास्टर्स इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, इसमें से कोई भी एक एक्स्ट्रा आपके पास डिग्री होना चाहिए इसका ग्रेजुएशन के साथ साथ ये भी होना चाहिए, तब जा कर के आपको असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर या असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर का पोस्ट मिल सकता है। तो मैंने जैसे बोला कि दो ही पोस्ट है यहाँ पर इस बार के सीजीएल में, C G L twenty twenty one में, जिसके लिए आपको extra qualification मांगा गया है। और एक है दूसरा पोस्ट जिसके लिए एक्स्ट्रा मांगा गया वो है जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर। इस पोस्ट के लिए देखिए आपके पास थोड़ा सा एक्स्ट्रा आपसे मांगा गया है, वो क्या है कि आपका जो है कि ग्रेजुएशन तो होना ही चाहिए, साथ में है कि ट्वेल्थ में आपका सब्जेक्ट एक मैथ होना चाहिए और उसमें आपका सिक्सटी परसेंट आना चाहिए। और ये था पहला। अगर ये नहीं है तो दूसरा जो इसमें क्राइटेरिया दिया हुआ है वो क्या है कि जब आपका जो बैचलर डिग्री है, मतलब कि ग्रेजुएशन या इंजीनियरिंग कोई भी, तो उसमें आपका एक स्टैटिस्टिक्स का आपका एक सब्जेक्ट होना चाहिए डिग्री लेवल पे। ये था आपका दूसरा रिक्वायरमेंट, मतलब ये दो पोस्ट है जिसके लिए extra qualification मांगा गया है, बाकी सारे पोस्ट के लिए केवल नॉर्मल ग्रेजुएशन से काम चल जाएगा। तो चलिए अब हम आगे देखते हैं। आगे है age limit. Age limit के बारे में अब हम बात करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि मैक्सिमम ऑफ द पोस्ट जो होते हैं इसमें वो होते हैं बीस से तीस साल वाले, कि बीस से तीस का जो age limit होता है इसमें, कि बीस साल से तीस साल तक के लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, जॉब ले सकते हैं। लेकिन कुछ कुछ पोस्ट्स में अठारह से तीस होता है, कुछ कुछ पोस्ट में बीस से बत्तीस साल तक होता है, वो मैं अभी आपको आगे दिखाता हूँ। बट ये वाला जो है मैंने ऑफिशियल नोटिस से ही कट किया है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो age limit eighteen twenty seven, twenty to twenty seven, twenty to thirty, up to thirty, up to thirty two years. बहुत सारे पोस्ट है जिसके लिए age limit होता है अठारह से सत्ताईस, तो बहुत सारे ऐसे पोस्ट्स हैं जिसमें होता है अठारह से तीस, तो कुछ ऐसे पोस्ट हैं जिसमें बीस से तीस, कोई कोई पोस्ट है जिसमें बीस से बत्तीस। तो मैं आपको आगे दिखाता हूँ कौन कौन से पोस्ट्स हैं और किसमें कितना age limit मांगा जाता है। और उससे पहले मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ कि age relaxation कितना मिलता है। तो इस वाले सेक्शन में आप देख सकते हो कि जो शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के हैं, कैटेगरी के हैं कैंडिडेट्स, उनको पाँच साल का age relaxation मिलेगा। ओबीसी कैटेगरी को दस, ओबीसी कैटेगरी को तीन साल का, पीडब्ल्यूडी अनरिजर्व दस साल, और बाकी यहाँ आप देख सकते हो और थोड़ा थोड़ा दिया हुआ है। तो ये age relaxation है। Age relaxation का मतलब ये होता है कि अगर मान लीजिए कि आपका ट्वेंटी सेवन ईयर्स हो गया है और आप एक शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, तो आपको जो पाँच साल का एक्स्ट्रा यहाँ पर आपको जो रिलैक्स पाँच साल का जो आपको यहाँ एक्स्ट्रा रिलैक्सेशन दिया गया है, मतलब आप अभी भी एलिजिबल हैं इस फॉर्म को भरने के लिए, मतलब आप थर्टी टू ईयर्स तक एलिजिबल हैं अगर आप शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो। तो यही था रिलैक्सेशन वाला, इसमें ये भी ध्यान रखिएगा। उसके बाद अगला जो है, हाँ, अब यहाँ से आप देख सकते हो age limit कौन से पोस्ट्स के लिए कितना age limit यहाँ दिया हुआ है। तो जैसे कि है कि जब आप SSC CGL का नोटिस खोलिएगा तो उसमें हर एक पोस्ट का स्पेसिफिक दिया हुआ है कि उसमें क्या मांगा गया है, क्या नहीं मांगा गया है, वैसा करके। तो ये इस बार का है ट्वेंटी ट्वेंटी वन का। अब देखिए इसमें और एक चीज़ है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इसमें पे लेवल फोर, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें पे लेवल भी दिया हुआ है। टोटल इसमें चार पे लेवल है, एक पे लेवल फोर हो गया, फिर पे लेवल फाइव है, फिर पे लेवल सिक्स है, फिर पे लेवल सेवन है, फिर पे लेवल एट है।
टोटल पे लेवल्स इसमें एट तक है। तो मैं फोर में ही दिखाता हूँ आपको थोड़ा सा। जैसे कि फोर में कुछ कुछ पॉइंट्स है जो आपको ध्यान देने की बात है। जैसे कि इसमें देखिए नेम ऑफ द पॉइंट्स, ये वाला सेक्शन देखिए, इसमें वो सारे पॉइंट, इसमें वो सारे पोस्ट्स हैं जिसमें आपको जॉब मिल सकता है अगर आप सीजीएल एग्जाम क्वालिफाई कर लेते हो तो। ये जो पोस्ट है ये डिपेंड करता है आपके मार्क्स के ऊपर कि आपका कितना मार्क्स आता है, उसके ऊपर आपको ये पोस्ट्स मिलते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो कि जैसे कि पे लेवल फोर में टोटल अभी चार पोस्ट्स हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर वो डिपार्टमेंट्स दिया हुआ है कि जिसमें आपको जॉब मिलेगा अगर आप इस पोस्ट में अप्लाई करते हो और आपका निकल जाता है तो। और यहाँ पर दिया हुआ है कि क्लासिफिकेशन ऑफ पोस्ट, मतलब ये कौन से ग्रेड का जॉब है, तो ये ग्रुप सी का जॉब है, मतलब ग्रेड सी का जॉब है ये, ये ग्रेड सी का जॉब है। उसके बाद यहाँ पर आप देखिए age limit, age limit देखिए अठारह से सत्ताईस, अठारह से सत्ताईस, अठारह से सत्ताईस, अठारह से सत्ताईस, मतलब ये जितने भी पोस्ट हैं यहाँ पर, इसमें अगर आपको जॉब चाहिए तो आपका जो होना चाहिए age limit वो अठारह से सत्ताईस तक का होना चाहिए। और ये कौन सा ग्रेड का जॉब है, ये तो ग्रेड सी का जॉब है। और ये कौन सा लेवल का पे लेवल है इसका, ये पे लेवल फोर का है। और यहाँ पर जो आप सैलरी देख रहे हो ये एग्जैक्ट सैलरी नहीं है, यहाँ पर थोड़ा सा सैलरी कैलकुलेशन में थोड़ा सा दिक्कत होता है। मैं आपको इसमें थोड़ी देर बाद मैं आपको एग्जैक्ट बताऊंगा कि आपको मिनिमम कितना सैलरी मिल सकता है और मैक्सिमम कितना सैलरी मिल सकता है। मतलब मैं आपको कैलकुलेट करके बताऊंगा कि इन हैंड कि आपका अगर जॉब लग जाता है तो आपको फर्स्ट मंथ आपका इन हैंड मतलब आपके हाथ में कितना सैलरी मिलेगा, कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा कितना मिल सकता है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। ये था पे लेवल फोर का। अब आगे हम देखते हैं पे लेवल फाइव का। पे लेवल फाइव में देखिए टोटल एक दो तीन चार पाँच पोस्ट है, अलग अलग पोस्ट बहुत सारा सेम है। देखिए ऑडिटर ऑडिटर ऑडिटर, बट देखिए डिपार्टमेंट्स अलग अलग है यहाँ पे। और ये कौन सा ग्रेड का है, ये भी ग्रेड सी मतलब ग्रुप सी का जॉब है। और यहाँ पर देखिए age limit इसमें भी कितना है, eighteen twenty seven, eighteen twenty seven, सारा अठारह से सत्ताईस साल तक का है यहाँ पर। मतलब पे लेवल फोर और पे लेवल फाइव का जितना भी जॉब्स है वो अठारह से सत्ताईस साल वाले लोगों के लिए है। और ये ग्रुप सी का जॉब है बेसिकली पे लेवल फोर और पे लेवल फाइव वाला का। अब देखिए पे लेवल सिक्स के ऊपर देखिए थोड़ा सा, पे लेवल सिक्स में अगर आप देखिएगा तो यहाँ पर भी क्या है कि इसमें देखिए टोटल कितना है पोस्ट, एक दो तीन चार पाँच पोस्ट है। इस, इस बार का ये केवल two thousand twenty one C G L का है। हर साल ऐसे ही सीजीएल का जब भी नोटिस निकलता है तो वो सारे पोस्ट का डिटेल्स दे दिया करते हैं, कौन से पोस्ट के लिए उन्होंने वैकेंसी निकाली है, किस पोस्ट में ज्वाइनिंग देंगे, वो कौन से डिपार्टमेंट में देंगे, ऐसे करके वो निकाल देते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि ये पे लेवल सिक्स का जॉब है, मतलब ये थोड़ा अपर रैंक वाला जॉब है। और इसमें देखिए आपका ग्रेड भी बढ़ गया, ये ग्रुप बी का है, मतलब ग्रेड बी का जॉब है ये। पहले जो फोर और फाइव पे लेवल का था वो ग्रेड सी का था, ये ग्रेड बी का जॉब है। तो ये देखिए ग्रेड बी।
और यहाँ पर देखिए age limit थोड़ा सा यहाँ पर एक्सीड कर दिया गया है। पहले क्या था कि 18 से 30, अब देखिए इसमें नॉट एक्सीडिंग 30 ईयर्स है, मतलब इसमें ये नहीं बोला गया कि मिनिमम कितना है, तो मिनिमम आपका 18 हो भी हो सकता है, तो 18 से 30 समझिए इसको, 18 से 30, 18 से 30, 18 से 30, 18 से, ये वाले, ये वाला पोस्ट को थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, अप टू 32 ईयर्स आप देखिएगा कि बाकी समय 30 तक ही है, 30 साल तक ही है, बट इसमें 32 ईयर्स क्यों दिया हुआ है, क्योंकि मैंने जो बोला था कि एक्स्ट्रा जो आपसे क्वालिफिकेशन मांगा गया था वो इसी पोस्ट के लिए मांगा गया था। यहाँ ध्यान दीजिएगा जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर के लिए, इसीलिए इसमें थोड़ा सा एज थोड़ा ज़्यादा दिया हुआ है, 32 ईयर्स तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। ये था आपका पे लेवल सिक्स का जॉब्स। अब देखिए पे लेवल सेवन में आ रही है, पे लेवल सेवन में ही सबसे ज़्यादा पोस्ट हैं। देखिए पे लेवल सेवन में कितना है, इधर एक दो तीन चार पाँच छः, फिर आगे और है और है, मतलब इसमें बहुत ज़्यादा पोस्ट हैं। पे लेवल सेवन में ही सबसे ज़्यादा पोस्ट हैं इस बार के सीजीएल में। और ये सारे के सारे ग्रुप बी के जॉब्स हैं। इसमें मैक्सिमम ऑफ द जो age limit है वो कितना है, बीस से तीस लगभग। यहाँ भी देखिए बीस से तीस, not exceeding thirty years, twenty thirty, twenty thirty, twenty thirty, eighteen thirty, मतलब थर्टी तक ही इसमें दिया हुआ है। एक पोस्ट ही था केवल जिसमें आपको थर्टी टू दिया हुआ था, वो भी था आपका जो जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर वाला। और इसके लिए आपको extra qualification भी मांगा जाता है, इस बात को याद रखिएगा। बाकी सारे पोस्ट के लिए लगभग थर्टी ईयर्स तक का ही इसमें टाइम दिया हुआ है। उसके बाद फिर आता है pay level eight, last pay level, जहाँ तक ये सबसे अच्छा जॉब्स में बोलिए तो सबसे बेस्ट जॉब यही है इसका, जिसमें सबसे हाई सैलरी मिलेगा आपको, वो है असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर और असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर, दो ही पोस्ट है केवल। और ये इसमें भी देखिए आपका age limit है वो थर्टी ईयर्स तक का ही है। ये हो गया सबसे हाई लेवल का जॉब इस बार सीजीएल में। मतलब अगर आपको अगर सबसे ज़्यादा कोई सैलरी देगा तो वो यही पोस्ट है जिसमें आपको ये सैलरी मिलेगा, क्योंकि ये पे लेवल एट का जॉब है। तो ये आपने देख लिया इसमें पे लेवल और इसका एज लिमिट्स और डिपार्टमेंट्स और ग्रेड्स। तो चलिए आगे बात करते हैं एग्जामिनेशन प्रोसेस का, मतलब selection process कैसा होता है इसका। selection process इसका कैसा होता है वो आप यहाँ देख सकते हो। जैसे कि सबसे पहले इसमें टीयर वन होता है, फिर टीयर टू होता है, फिर टीयर थ्री होता है, फिर टीयर फोर होता है। अब ये टीयर क्या है, टीयर बेसिकली स्टेज है। ये स्टेज वन का एग्जाम, इसको क्वालिफाई करिएगा तो स्टेज टू में जाइएगा, यानी कि टीयर टू में जाइएगा। फिर टीयर टू क्वालिफाई कीजिएगा, यानी कि स्टेज टू क्वालिफाई कीजिएगा, फिर स्टेज थ्री में जाइएगा। स्टेज थ्री में क्वालिफाई करके फिर स्टेज फोर में जाना है आपको। सारे स्टेजेस को आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा, तब जा करके आपको जॉब मिलेगा। अब देखिए कि टीयर वन क्या होता है। टीयर वन है कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन, मतलब सीबीटी जिसको कहा जाता है बेसिकली। तो सीबीटी का मतलब ये होता है कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन।
देखिए टीयर वन टीयर वन जो स्टेज वन का एग्ज़ाम है वो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन है, मतलब ये ऑनलाइन एग्ज़ाम है। ये एग्ज़ाम आप दीजिएगा, फिर क्वालिफाई करके टीयर टू में जाइएगा, मतलब स्टेज टू में, ये भी आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन है, मतलब कि ये भी ऑनलाइन एग्ज़ाम है। उसके बाद ये क्वालिफाई करने के बाद आपका टीयर थ्री आ जाता है, जो कि ऑफलाइन एग्ज़ाम होता है, मतलब पेन एंड पेपर मोड। इसमें आपको पेन एंड पेपर में, मतलब कि पेन से पेपर में आंसर लिखना पड़ता है हाथों से, तो ये डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है। ये सब, ये जितने भी इसमें स्टेजेस है इसके बारे में आगे थोड़ा डिटेल में मैं आपको बताऊंगा। और उसके बाद आता है टीयर फोर स्किल टेस्ट, इसके बारे में भी मैं आगे डिस्कस करूंगा। तो चलिए अब एक एक करके देखते हैं कि tier one, tier two, tier three ये सब क्या है। अब देखिए सबसे पहले क्या है टीयर वन। टीयर वन मतलब स्टेज वन का एग्जाम। स्टेज वन का जो एग्जाम है उसमें आप देखिएगा कि आपके पास टोटल चार सब्जेक्ट्स आएगा। आपका चार सब्जेक्ट आता है। पहला तो होता है आपका, यहाँ पर आप देख सकते हो ए में रीजनिंग, फिर बी में आपका जीके आ गया जनरल अवेयरनेस, फिर सी में क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मतलब मैथमेटिक्स, और डी में इंग्लिश। मतलब ये चार सब्जेक्ट आएगा आपका। चारों सब्जेक्ट पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन लेकर के आएगा, मतलब रीजनिंग का पच्चीस क्वेश्चन, जीके का पच्चीस क्वेश्चन, मैथ्स का पच्चीस क्वेश्चन, इंग्लिश का पच्चीस क्वेश्चन। तो टोटल सौ क्वेश्चन हो गया और टोटल मार्क्स कितना हो गया, दो सौ मार्क्स। और इसके लिए आपको कितना टाइम मिलता है स्टेज वन का एग्जाम के लिए, टीयर वन का एग्जाम के लिए टोटल एक घंटा का एग्जाम मिलता है और ये एग्जाम आपका ऑनलाइन होता है। और इसमें देखिए आपका जो one hour and twenty minutes यहाँ पर देख लो, ये पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए है। अब जब आप टीयर वन एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लोगे, मतलब स्टेज वन एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लोगे, तब आता है आपका स्टेज टू। अब देखिए टीयर टू, टीयर टू मतलब अगर आप स्टेज वन क्वालिफाई कर जाते हो तो फिर आप स्टेज टू मतलब टीयर टू में चले जाओगे। और और आपका जो टीयर टू का जो एग्ज़ाम है उसका पैटर्न भी आप यहाँ देख सकते हो कि टीयर टू में आपको यहाँ बेसिकली दिख रहा होगा चार paper, paper one, paper two, paper three और पेपर फोर। बट बेसिकली ये पेपर थ्री और पेपर फोर वो extra qualification वाले जो पोस्ट थे उसके लिए है। और बेसिक जितने भी स्टूडेंट्स हैं नॉर्मल स्टूडेंट्स, उनको केवल पेपर वन और पेपर टू ही देना है। तो पेपर वन क्या है आपका मैथमेटिक्स, जिसका सौ क्वेश्चन आता है, और पेपर टू क्या है आपका इंग्लिश, जिसका दो सौ क्वेश्चन आता है। मैथमेटिक्स जो आएगा सौ क्वेश्चन, इसमें क्या होगा कि आपका एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा, तो मतलब ये दो सौ नंबर का पेपर, और आपका जो इंग्लिश वाला होगा उसमें दो सौ क्वेश्चन होगा और एक क्वेश्चन, हर एक क्वेश्चन एक एक नंबर का, मतलब ये दो सौ नंबर का। अगर आप स्टेज टू का एग्जाम दे रहे हो तो आपको बस केवल पेपर वन और पेपर टू देना है, पेपर वन और पेपर टू देना है। पेपर वन और पेपर टू मिला के आपका टोटल कितना क्वेश्चन हो गया, सौ प्लस दो सौ, तीन सौ क्वेश्चन, और टोटल मार्क्स कितना हो गया, चार सौ मार्क्स का। और इसके लिए आपको कितना मिलेगा, two hours for each paper. Two hours for each paper मतलब मैथ्स के लिए दो घंटा और इंग्लिश के लिए दो घंटा, यानी कि टोटल आपके पास दो दो घंटा हो गया, चार घंटा का एग्जाम हो गया ये। ये आपका पेपर वन और पेपर टू दोनों का मिला के।
तो अगर आप स्टेज टू का एग्ज़ाम देने जा रहे हो तो आपको ये दोनों पेपर देना पड़ेगा, पहला मैथ और दूसरा इंग्लिश। मैथ्स का सौ क्वेश्चन, इंग्लिश का दो सौ क्वेश्चन। और यहाँ मार्क्स आप देख ही सकते हो कि इंग्लिश का एक क्वेश्चन एक नंबर का और मैथ्स का एक क्वेश्चन दो नंबर का। और total time two hours for each paper, मतलब आपको टोटल चार घंटा मिलेगा पेपर वन और पेपर टू सॉल्व करने के लिए। अब देखिए जो पेपर थ्री और पेपर फोर है टीयर टू का, स्टेज टू का, इसके बारे में भी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि ये किनको देना पड़ता है। अगर आपने जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर के लिए भरा है, अगर आपका जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर के लिए सिलेक्शन हुआ है, तब जा कर के आपको पेपर थ्री मतलब स्टैटिस्टिक्स का पेपर आपको देना पड़ेगा। यानी कि आपको ये वाला पेपर देना पड़ेगा स्टैटिस्टिक्स वाला, जो सौ क्वेश्चन है दो सौ मार्क्स का, ये वाला पेपर। और अगर आपने असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के लिए अप्लाई किया है, मतलब आपका सिलेक्शन असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के लिए हुआ है या असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर के लिए हुआ है, तब जा कर के आपको फिर ये वाला पेपर जनरल स्टडीज़, ये वाला पेपर देख रहे हो जनरल स्टडीज़ सौ क्वेश्चन दो सौ मार्क्स, ये वाला फाइनेंस एंड इकोनॉमिक्स, इसका पेपर, इसका पेपर आपको देना पड़ेगा एग्जाम में। तो ये देखिए कि ये दोनों पोस्ट हैं थोड़ा सेपरेट है, स्टैटिक्स पेपर थ्री और पेपर फोर। इसके ऊपर ध्यान मत दीजिए ज़्यादा, अगर आपको इन पोस्ट्स में अगर दिलचस्पी नहीं है तो। तो बेसिक नॉर्मल स्टूडेंट्स के लिए बस यही दो पेपर है, paper one and paper two. Stage two में बेसिक यही दो पेपर होता है, जो एक्स्ट्रा वाले थे उनके लिए पेपर थ्री और पेपर फोर है। अब चलिए ये तो देख लिया कि पेपर थ्री और पेपर फोर किन के लिए है। अब देखते हैं हम लोग टीयर थ्री। टीयर थ्री जो होता है वो होता है डिस्क्रिप्टिव पेपर। डिस्क्रिप्टिव पेपर कहने का मतलब ये होता है कि इसमें आपको पेन एंड पेपर से आंसर लिखना है। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो mode of examination pen and paper, मतलब पेन एंड पेपर मतलब आपको पेपर में आंसर लिखना होता है इसमें। और लिखना क्या होता है, ऐसे लिखना होता है, लेटर एप्लीकेशन, ये सब कुछ कुछ लिखना होता है। और डिस्क्रिप्टिव पेपर इन इंग्लिश और हिंदी, इसमें दोनों लैंग्वेजेस अवेलेबल होता है। या तो आप इंग्लिश में भी लिख सकते हो ऐसे लेटर ये सब कुछ, और या तो हिंदी में भी लिख सकते हो। और ये मैक्सिमम मार्क्स कितना होता है इसमें, सौ मार्क्स का ये होता है। और इसके लिए आपको कितना टाइम दिया जाता है, एक घंटा दिया जाता है। और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए एक घंटा बीस मिनट दिया जाता है। ये था आपका टीयर थ्री एग्जामिनेशन। पहले आप टीयर वन क्वालिफाई करोगे स्टेज वन, फिर स्टेज टू यानी कि टीयर टू, फिर आइएगा टीयर थ्री में स्टेज थ्री में, जो कि आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर है, मतलब आपको इसमें हाथ से आंसर लिखना है, ये ऑनलाइन नहीं होता है। ये हो गया आपका tier three. Tier three qualify अगर आप कर लेते हो तब जा कर के आपका सिलेक्शन होगा। लेकिन कुछ कुछ पोस्ट्स हैं जिसके लिए स्किल टेस्ट भी देना पड़ता है, तो वो अब मैं आके बताता हूँ कि स्किल टेस्ट इसमें क्या क्या है। अब देखिए टीयर फोर जो आपका स्किल टेस्ट, स्किल टेस्ट हर एक पोस्ट के लिए नहीं है। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही दिखाया कि आप इस सीजीएल के अंदर में बहुत सारे पोस्ट आते हैं, ऑडिटर, सब इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर, बहुत सारे पोस्ट आते हैं। तो उसमें बेसिकली होता है कि बहुत कम ही पोस्ट हैं जिसके लिए स्किल टेस्ट देना पड़ता है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर दो ही स्किल टेस्ट होता है। एक तो होता है आपका data entry speed test D E S T, और दूसरा होता है कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट C P T। और ये दोनों जो स्किल टेस्ट है ये कुछ ही पोस्ट्स में अप्लाई होता है। जैसे कि अगर आपने टैक्स असिस्टेंट के पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, टैक्स असिस्टेंट का पोस्ट के लिए आपका अगर सिलेक्शन हो गया है, तब जा कर के आपको data entry speed test D E S T देना पड़ेगा। अदरवाइज़ आपको स्किल टेस्ट देने की कोई ज़रूरत नहीं है। और दूसरा है जो कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, ये भी कुछ ही पोस्ट्स के लिए आपको देना पड़ेगा। अगर आपका selection assistant section officer in C S S, M E F H Q या assistant in serious fraud investigation officer under ministry of corporate affairs, assistant in ministry of mines, inspector central excise inspector and inspector examiner in C B I C, इन सारे पोस्ट्स में अगर आपका सिलेक्शन हुआ है या आपने सेलेक्ट किया था, तब जा कर के आपको कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट देना पड़ेगा। अदरवाइज इन सारे पोस्ट को छोड़ करके आपका दूसरे पोस्ट में अगर सिलेक्शन हुआ है तो आपको स्किल टेस्ट देने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपका जो होगा टीयर थ्री का डिस्क्रिप्टिव पेपर का रिजल्ट आएगा, आपका मेरिट लिस्ट बनेगा, उसके बाद आपका जॉब लग जाएगा। अब देखिए इसमें भी एक पॉइंट है कि ये भी ध्यान दीजिएगा कि टोटल इसमें तीनों एग्जाम्स का मार्क्स ऐड होता है, मतलब tier one, tier two, tier three. बहुत सारे एग्जाम्स में होता है कि उसमें केवल टीयर वन, टीयर टू होता है, तो टीयर वन क्वालिफाइंग नेचर का होता है, टीयर टू का मार्क्स पे आपको जॉब मिलता है। बट यहाँ पर क्या है कि टीयर वन, टीयर टू और tier three, stage one, stage two और स्टेज थ्री, इन तीनों एग्जाम्स के मार्क्स को इवेलुएट किया जाता है, तब जाकर के फाइनल मेरिट लिस्ट बनता है। यानी कि ये तीनों एग्जाम्स ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है और तीनों में आपको हाई स्कोर करना पड़ेगा, तब जा कर के फिर आपका होगा मेडिकल टेस्ट। वो भी मेडिकल टेस्ट कुछ ही पोस्ट के लिए है, मेडिकल स्टैंडर्ड्स होते हैं। अगर आपको मेडिकल टेस्ट के बारे में जानना है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम स्पेसिफिकली एक अलग वीडियो बना देंगे मेडिकल टेस्ट के ऊपर में। वैसे मैं बता देता हूँ कि सब इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर इन सारे पोस्ट के लिए मेडिकल स्टैंडर्ड्स कुछ रखे जाते हैं, वो आपको क्वालिफाई करना पड़ता है। तो अगर आपको ये जानना है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर ज़्यादा कमेंट्स आता है तो मैं इसके ऊपर एक वीडियो अलग से ज़रूर बनाऊंगा। तो एक बार आपने टीयर फोर क्वालिफाई कर लिया, फिर अगर आपका मान लीजिए मेडिकल था तो मेडिकल भी आपने क्वालिफाई कर लिया, तब जा कर के फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद फिर जा कर के आपका जॉब आपको मिल जाएगा। जैसे कि मैंने आपको पे लेवल के बारे में बताया था, तो मैंने आपको बोला था कि मैं आपको सैलरी बताऊंगा कैलकुलेट करके कि कितना मिलता है, कितना मिलेगा लोवेस्ट और हाईएस्ट। तो देखिए अगर आपका सीजीएल आप क्वालिफाई करके जॉब आपका लग जाता है तो मिनिमम सैलरी जो आपको मिलेगा इसे मिनिमम, तो वो होगा twenty seven thousand rupees per month. वो सारे डिडक्शंस करने के बाद, मतलब सारा चीज़ हटने के बाद।
मतलब जितना भी आपका उसमें पैसा कटता है पी एफ वी एफ का जितना भी कटेगा वो सारा चीज़ कट कटा के आपको सत्ताईस हज़ार रुपये तक मिनिमम मिलेगा ही मिलेगा अगर आपने सी जी एल क्वालिफाई करके कोई भी जॉब लिया है तो। और जो सबसे हाईएस्ट इन हैंड सैलरी, मतलब सबसे हाईएस्ट सैलरी जो मिलेगा वो होगा सिक्सटी फोर थाउजेंड, मतलब सिक्सटी फोर थाउजेंड आपको इन हैंड सबसे हाईएस्ट सैलरी मिलता है इसमें। मतलब इसमें आपको सिक्सटी फोर थाउजेंड रुपीज़ मिल सकता है फर्स्ट मंथ से ही अगर आप ये क्वालिफाई कर लेते हो तो। ये लेवल एट का था। और मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ और नॉर्मल सिटीज़ में सैलरी थोड़ा वैरी करता है, ये भी देख ली, ये भी बता देता हूँ मैं आपको। तो ये मैंने आपको बताया कि ट्वेंटी सेवन थाउजेंड मिनिमम और आपका मैक्सिमम सिक्सटी फोर थाउजेंड। ये केवल फर्स्ट मंथ का मैं बता रहा हूँ, ये केवल मैं ज्वाइनिंग टाइम का बता रहा हूँ। ज्वाइनिंग करने के कुछ ही सालों के बाद आपका सैलरी इंक्रीमेंट होना शुरू हो जाता है, इसलिए ये जो भी है ये आपका ज्वाइनिंग के टाइम का सैलरी मैं बता रहा हूँ। तो आई होप कि आप लोगों के सारे डाउट्स इस वीडियो में क्लियर हुए हो गए होंगे। और अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, हम आपको ज़रूर उसका रिप्लाई देंगे।